Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको हैवी साइज़ में धोती सलवार बनाना बताऊंगी, जिसकी मदद से आपकी कोई भी डबल एक्सल या ट्रिपल एक्सल साइज़ की धोती सलवार बनाकर बड़ी आसानी से तैयार कर सकेंगे। जो ये धोती सलवार हम बनाएंगे, इसकी लंबाई तैयार करेंगे छत्तीस इंच और इसकी बेल्ट का साइज़ है छब्बीस इंच। तो इसी हिसाब से हम इसे तैयार करेंगे। तो ये देखिए, ये मैंने ढाई मीटर फैब्रिक ले लिया है और इसको खोल के इसके दोनों सिरे से मिलाकर आपस में इस तरह से अच्छे से कपड़े को पहले फैलाएंगे। और ये देखिए, दोनों ये किनारे से किनारे मिलाकर इस तरह से इसे हम ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेंगे। मतलब ये फोर लेयर हो जाएगा और ट्रायंगल शेप में हम इसे फैला लेंगे। ये देखिए, इस प्रकार से। ये थोड़ा सा कपड़ा मेरा गीला हो गया है, ये कोई दाग नहीं है, ये तो थोड़ा सा पानी से गीला हो गया ये। ये देखिए, इस तरह से मैं इसको अच्छे से फैला लूँगी। अब सबसे पहले हम जो ये हमारा ऊपर नोक निकली है, यहाँ पर हम इसकी मोरी का निशान लगाएंगे। देखिए, मोरी हम ज़्यादातर इसमें छः इंच की रखते हैं, जहाँ पे हमारा पैर डलेगा यहाँ से। ये देखिए, ये जहाँ पर भी छः इंच आएगा, ये मैं यहाँ पे निशान लगा दिया मैंने छः इंच का। और अब इसकी लंबाई तो जैसे हम सलवार, सिंपल सलवार बनाते हैं, अब जैसे छत्तीस इंच तैयार करनी है तो मैं यहाँ पर छत्तीस में से चार माइनस करेंगे हम, रह जाएगा बत्तीस इंच, थर्टी टू इंच यानी। तो यहाँ पे मैं थर्टी टू इंच पर इस तरह से एक निशान लगा दूँगी। जो भी लेंथ हो आप उसमें से चार माइनस कर दीजिए, आपको उसी निशान ऐसे उसी पर निशान लगाना है इस प्रकार से, लेंथ माइनस फोर। अब इस निशान को हमें आगे तक ले जाना है थोड़ा। अब यहाँ से हम ये बत्तीस इंच हुआ टोटली। अब यहाँ से हम लेंगे आसन की लंबाई, आसन लेंगे हम इसमें दस इंच, इस प्रकार से दस इंच पे निशान लगाया। अब इसे तीन इंच अंदर की तरफ इस तरह से निशान लगाएंगे और इसे ऊपर तक मिला देंगे इस प्रकार से। अब इसमें आसन की गोलाई कर देंगे। ये देखिए, ये यहाँ तक हमारा निशान हो गया है। अब इसके बाद हम दूसरी साइड, यहाँ से हमें मतलब इतनी लंबाई लेके आगे तक मिलाना है। अब इधर दूसरी साइड आ जाएंगे हम। यहाँ पर यहाँ से हमें कुछ भी आ, मतलब नापना नहीं है कुछ भी, हमें यहाँ पे सीधा जो ये किनारी आई ना, इसको किनारी को इस तरह से सीधा करते हुए इंची टेप को इसके ऊपर रखते हुए इस तरह से दोनों निशानों को मिलाते हुए इस तरह से निशान लगा देंगे। ये देखिए यहाँ से। अब इसी शेप में जैसे ये निशान लगाए ना, बिल्कुल इसी तरह से हम इसकी कटिंग कर देंगे। और जो ये यहाँ पे नोक है, ये यहाँ से हम डेढ़ इंच का निशान लगाएंगे, 1.5 इंच का निशान लगाएंगे यहाँ पे। और यहाँ से इसके हम छोटे से ये जो पीस है ये इसको कट कर देंगे इस प्रकार से। अब जो ये नीचे ये हमने छः इंच का निशान लगाया हुआ है, चाहे तो आप इसे काट सकते हैं, चाहे आप इसे ऐसे ही रख सकते हैं। ऐसे ही रखेंगे तो ये नोक वाली बनेगी और हमें नोक वाली ही बनानी है मुझे ये। अगर आप इसे काट देंगे तो हम आप इसमें पोंचा बना सकते हैं। अब लेंगे इसकी बेल्ट। बेल्ट के लिए जो बाकी कपड़ा बचा हुआ है वो ले लेंगे और उसको फोर लेयर में इस तरह से फोर फोल्ड कर लेंगे। अब बेल्ट मुझे इसकी रखनी है छब्बीस इंच तैयार, तो उसी हिसाब से मैं इसमें नाप लूँगी। यहाँ से मैं ये ले रही हूँ, मैं यहाँ पे साढ़े तेरह इंच लेंगे हम। आधा आधा इंच मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए लिया है जो कि सिलाई में जाएगा। उसके बाद सिलाई के बाद ये तैयार छब्बीस इंच रह जाएगी। ये देखिए मैंने साढ़े तेरह पे निशान लगाकर इसे कट कर लूँगी मैं यहाँ से। और इसकी लंबाई लेंगे हम सात इंच भी ले सकते हैं आप, आठ इंच भी ले सकते हैं। तो मैं इसमें सात इंच ले रही हूँ मैं। कपड़े को पहले सीधा कर लेंगे इस तरह से। अब इसमें सात इंच का निशान लगाते हुए बेल्ट को अलग कर लेंगे। ये देखिए सात इंच का निशान लग गया है। अब मैं इसे काट दूंगी इस प्रकार से। तो ये देखिए यहाँ तक हमारी कटिंग पूरी हो गई है। इसके बाद हम स्टिचिंग करेंगे। देखा आपने कटिंग कितनी आसान है, इसकी देखने में ही मुश्किल लगती है लेकिन काटने में बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। अब इसके बाद हम इसकी सिलाई शुरू करेंगे। सिलाई शुरू करने के लिए सबसे पहले हम ये जो ये हमारी आसन है, मतलब हमारे फोर लेयर था, तो दो दो कपड़े करके हम इसे आसन को पहले सील लेंगे। आसन को सीलने के लिए ये देखिए मैं थोड़ा सा मोड़ कर इसको सील रही हूँ मैं पहले इस तरह से। इससे क्या होता है कि हमारी सिलाई में फिनिशिंग आती है। अब इसको मोड़ के इस तरह से सिलाई लगा दी। अब इसके बाद हम इसको सीधा करके, मतलब इसको खोल के फिर इसके ऊपर से हम दबाव की सिलाई लगा देंगे, तो जिससे ये सिलाई अंदर की तरफ मुड़ जाएगी, बाहर कपड़ा नहीं आएगा। ये देखिए इस तरह से दबाते हुए इसके ऊपर से हम सिलाई लगा देंगे।
बिल्कुल इसी तरह से ही हम दूसरी साइड से भी सिलाई लगा लेंगे। दोनों आसन को जोड़ने के बाद ये देखिए हम इस तरह से कपड़े को हटा देंगे। ये देखिए कितनी सफाई से सिलाई आई है ना ये हमारी इस तरह से। अब जो ये हमने 1.5 इंच की अलग से कटिंग की थी हमने एक कॉर्नर से, इसके बाद हम इसे सी लेंगे इस प्रकार से और बिल्कुल इसी तरह से दूसरी साइड से भी सिलाई लगा लेंगे। ये इस तरह से दिखेगा आपको सीधी साइड से। ये देखिए मैंने दोनों तरफ से इसको सिलाई कर लिया है। अब इसके बाद हम बेल्ट तैयार करेंगे। पहले सबसे पहले बेल्ट के सिरे सील लेंगे हम दोनों साइड से, जहाँ से हमने कटिंग किया हुआ है। सिलाई को डबल कर लेंगे। दूसरी साइड से भी इसी तरह से सील लेंगे। अब इसको ऊपर से इलास्टिक के लिए इसका इस तरह से फोल्ड देंगे एक, जिसमें इलास्टिक डलेगी। थोड़ा थोड़ा मोड़ते हुए, जैसे हम नॉर्मली सलवारों में नेफा मोड़ते हैं, बिल्कुल इसी तरह से हमें इसको मोड़ना है। ये देखिए ये मैंने पूरे को फोल्ड कर लिया। बस यहाँ पे थोड़ा सा होल छोड़ देंगे ताकि जिसमें से हम इलास्टिक डाल सकें। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हम इलास्टिक डाल देंगे इसमें। अभी नहीं डालेंगे, पहले हम इसमें मतलब बेल्ट को नीचे सलवार के साथ पहले सेट करेंगे। ये देखिए इस तरह से बेल्ट को हम ऐसे फोर फोल्ड इस तरह से कर लेंगे। ये कपड़ा चार लेयर में हो गया है। अब देखिए एक साइड तो इसमें सिलाई भी है दोनों आगे पीछे, यहाँ से तो ये है इसकी निशानी कि भी ये एक फ्रंट आएगा और एक बैक रहेगा। अब यहाँ पे जो दूसरी साइड आई है यहाँ पे हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे जो कि दोनों लेयर्स पे होगा, यानी कि हमने बेल्ट के चार पार्ट कर लिए हैं। ये चार हिस्सों में डिवाइड हो गई है बेल्ट। अब इसका एक हिस्सा हम नाप लेंगे। ये देखिए ये तेरह इंच आया है क्योंकि हमने छब्बीस इंच बेल्ट तैयार रखी है, तो ये एक हिस्सा तेरह इंच आया है हमारा। अब जैसे ये नीचे वाला कपड़ा है इसको भी हम चार हिस्सों में हम इसमें प्लेट्स लगाएंगे। जहाँ पर हमने एक पॉइंट पाँच इंच की सिलाई लगाई थी ना, यहाँ से हम शुरू करेंगे प्लेट्स लगाना।
ये देखिए इसकी सीधी तरफ से, और प्लेट्स का मतलब इसकी डायरेक्शन इसी सिलाई की साइड करनी है इस तरह से। ये देखिए इस तरह से प्लेट्स का मुंह आएगा यहाँ पे, इधर यहाँ पर इसको स्टिच कर देंगे। और ये प्लेट्स इस हिसाब से डालेंगे कि ये एक पार्ट हमारा तेरह इंच के अंदर सेट हो। तो ये देखिए एक के ऊपर एक, आ, मतलब ऊपर नीचे ज़्यादा नहीं चढ़ानी है, इस हिसाब से आप प्लेट्स लगाइए कि जितनी हमारा बेल्ट का एक पोर्शन है ना, यानी कि तेरह इंच, तो उसी के अंदर ये सेट हो जाए। ये देखिए मैं ऊपर नहीं चढ़ा रही हूँ, बिल्कुल पूरा पूरा लेकर जहाँ पर प्लेट पहली ख़त्म हो रही है ना वहीं से फिर मैं दूसरी शुरू कर रही हूँ प्लेट, इस तरह से। इस प्रकार से देखिए सारी प्लेट्स एक एक करके हम इसमें लगा देंगे। अब ये आखिरी प्लेट डालने के बाद इसे हम सिलाई से हटाएंगे और इसको हम नाप लेंगे पहले कि ये हमारा तेरह इंच के अंदर सेट हुआ है या नहीं। ये देखिए जहाँ से हमने ये एक पॉइंट पाँच वाली ये सिलाई है ना, यहाँ पे हमें इंची टेप रखना है और यहाँ से लेकर ये सेंटर वाली सिलाई तक यहाँ तक नापना है। ये देखिए मेरा बिल्कुल पूरा तेरह इंच हुआ है सेट। अब इसी प्रकार से हम दूसरी साइड भी लगा लेंगे प्लेट्स। अब जो दूसरी प्लेट्स यहाँ से स्टार्ट करेंगे दूसरी साइड की, वो इसके अपोजिट होगी इस प्रकार से, इसकी तरफ फेस करते हुए प्लेट्स का इस तरह से सिलाई लगाएंगे। आप चाहें तो पहले वाली प्लेट्स को गिन भी सकते हैं कि वो आठ हैं या नौ हैं, बस उसी के हिसाब से आप प्लेट्स लगा दीजिए तो ये आपकी सेट हो जाएंगी। बस ये है कि आपको सिलाई लगाने के बाद एक बार नापना ज़रूरी है कि जितना आपको चाहिए था ये उसी में सेट हुई है या नहीं। ये देखिए मेरी दूसरी साइड की प्लेट लग गई है और इसको भी मैं एक बार नाप लूँगी। ये देखिए ये मेरी तेरह इंच से बिल्कुल दो पॉइंट ऊपर है। ये जब मैं बेल्ट सेट करूँगी ना ये तो ये ज़रा सा कपड़ा मैं उसी में ही एडजस्ट कर देंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसा हो जाता है कई बार कि हल्का फुल्का कम या ज़्यादा हो जाता है, तो हम लास्ट वाले प्लेट को एडजस्ट कर देते हैं। ये देखिए ये मैंने दूसरे पैर पर भी इसी तरह से आ, प्लेट्स लगा ली हैं।
बिल्कुल इसी मेथड से हम पूरी प्लेट्स लगा लेंगे। ये देखिए, ये प्लेट्स पूरे सलवार में लग चुकी हैं। अब हम बेल्ट लेंगे। बेल्ट का जो ये साइड वाला कट था, यहाँ से हमें सिलाई शुरू करनी है। सेंटर वाली सिलाई से शुरू नहीं करेंगे, हम साइड वाले कट से सिलाई शुरू करेंगे। ये साइड वाला कट और जो ये 1.5 वाला कट है ना, यहाँ से इन दोनों को मिलाते हुए इन दोनों कपड़ों को जोड़ लेंगे। इसके ऊपर ऐसे रखेंगे। बस ध्यान ये रखना है, जहाँ पर मतलब सेंटर की सिलाई है वहाँ पर उस सिलाई से बेल्ट की सिलाई और जो सलवार की सिलाई है वो दोनों एक दूसरे के मतलब मैच होने चाहिए, सिलाई से सिलाई आगे पीछे नहीं होनी चाहिए। और जो ये कट वाला पोर्शन है, ये कट से जो ये 1.5 की सिलाई है ये सब मैच होनी चाहिए। बस अब इसी तरह से हम पूरी सलवार को बराबर से अच्छे से सेट करते हुए इसको सील देंगे। ये देखिए सेंटर की सिलाई मैच हो रही है दोनों। अगर कहीं पर हल्का फुल्का कम या ज़्यादा हो जाता है तो जो ये लास्ट वाली प्लेट होती है इसको हम थोड़ा सा खोल के सेट कर सकते हैं दोबारा से। आपको सारी प्लेट्स उधेड़ने की ज़रूरत नहीं होगी, बस ज़रा सा उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए मैंने पूरी सिलाइयाँ लगा दी हैं पूरी सलवार पर, बेल्ट ये हमारी अटैच हो गई है इससे। अब इसके बाद इसको सीधा करते हुए इसके ऊपर एक दबाव की सिलाई लगा लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये सारी प्लेट्स कितनी अच्छे से सेट हुई हैं। अब सीधी तरफ से इसको दबाव सिलाई लगाने के बाद अब देखिए जो ये नीचे वाली साइड है नोक, जहाँ पे हमें पैर की मोरी बनानी है, यहाँ पर इधर आ जाएंगे, यहाँ से हम सिलाई करेंगे। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे।
जो नीचे ये नोक है ना, यहाँ से इंची टेप रखते हुए इसको ऊपर की तरफ आठ इंच पर निशान लगाएंगे। ये देखिए, ये आठ इंच पर हमें निशान लगाना है। यहाँ पे एक ही साइड लगाएंगे और दूसरी साइड भी इसी प्रकार से लगा लेंगे आठ इंच पे। तो इस तरह से इसको जहाँ पर ये आठ इंच आया ना, यहाँ से हम इस तरह से फोल्ड करेंगे इसको और इसको इस तरह से मोड़ते हुए इसको सील लेंगे इस प्रकार से। यहाँ तक इसकी सिलाई कर देंगे। और ये देखिए दूसरी साइड से बिल्कुल इसी तरह से कर लेंगे। अब इसके पैर की मोरी बंद करेंगे। यहाँ से हम, हमें छः इंच मोरी चाहिए तो ये छः पे निशान लगाएंगे। जहाँ पर भी छः का निशान आएगा यहाँ से हम सिलाई शुरू करते हुए इसे बंद कर देंगे। देखिए इस तरह से पूरी सलवार को हम इस तरह से बंद कर देंगे। और बस अभी सिलाई को डबल कर लेंगे। पहले हम यहाँ से दूसरी साइड मोरी से मोरी नापते हुए इस तरह से निशान लगाकर सिलाई को पूरा करेंगे और अभी सिलाई को डबल कर देंगे। इसके बाद हम लास्टिक लेंगे। लास्टिक आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैंने इसमें बत्तीस इंच लास्टिक डाल ली है क्योंकि जिसका कमर साइज़ थोड़ा ज़्यादा है तो इसलिए मैंने बत्तीस इंच डाल ली है इसमें। ये देखिए लास्टिक को जोड़कर इसे जो ये होल है इसको भी हम बंद कर देंगे। और अब इसके बाद लास्टिक को पूरे कपड़े पे अच्छे से फैलाते हुए ऊपर से दबाव की सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने dhoti salwar बनाकर तैयार की। I hope कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी आपके लिए हेल्पफुल है और आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।